दिशाए कारिक्रमों की इश्रिंखला के अंतर गयत कारिक्रम उसका हक नईनम छिन्दन्ति शस्त्राणी नईनम दहति पावका नचैनम क्लेदयन त्यापो नशो शयति मारुता वासांसी जीर्णान यथा विहाय नवान गृन्नाति नरोपराणी तथा शरीराणी विहाय जीर्णान अन्यानी संयाति नवान देही अब मृत आत्मा की शान्ति के पश्चात मृतक के पुत्र को उसके पारिवारिक दायत्यों के संबंध में बताना होगा आओ आगे आओ बेटा यहां अब ये तिल, कुशा और पुष्प मेरे चरणों के आगे रखकर मुझसे आशीरवाद लो अब ये तिल, कुशा, पुष्प मेरे चरणों के आगे रखकर मुझसे आशीरवाद लो अब से तुम अपने परिवार के संरक्षक ही नहीं बलकि सारी धन संपत्ति के अधिकारी भी हो पिता की मृत्यु के उपरांत मा और अविवाहित बहन का उत्तर दायत्व तुम्हारे कंधों पर है अपने दायत्वों से कभी मुह नमोर ना बेटा अब अपने स्वरगीय पिता का स्मरण करके उनसे शक्ति मांगो और आशीरवाद लो ताकि तुम अपने संपूर्ण सामर्थ के साथ सोंपे गए दायत्वों का पालन कर सको ओम शान्ति ही शान्ति ही शान्ति ही जन्ति करू बहू अब पंगत पैठने ही वाली है अच्छा आओ चाची कुछ नहीं करके भी पचास लोग तो घर के ही जुट गए तो तेरवी का भोज है चाची लोग तो जुटेंगे ही मुझे तो सांस लेंगे की फुरसत नहीं मिली है अब ये हांडी उतार तो वो चड़ा अरे ऐसे वक्त में कोई पास बैठकर सामान ही देता रहे तो कितनी सुविदा हो जाती ये मामी जाने कहां चली गई है क्या पता कहां है बैठी होंगी कहीं कप मारने अरे चमेली जरा हौदी भर देना पंगत बैठने पर पानी के किल्लत नहीं होनी चाहिए अच्छा बहू मैं जरा भावी के पास हुआ हाँ चाची अब मात तो टूट गई है एक तम मुझसे उनका दूपनी देखा जाता सुबा से कुछ नहीं खाया पिया उन्होंने अब तुम ही बताओ एक ग्लास दूद से भला क्या होगा शरीर है अखिर चलेगा कैसे चाची तुम्ही मिनत खुश्यामत करके दो चार कौर खिला सको तुम्हे ठाली लगा दूँ लग दे दे कोशिश करती हूँ कुछ भल रखतूं क्या हाँ ये सेपी रखते अच्छा चाची अच्छा बहू मैं अभी आई है अच्छा चाची भावी ओ भावी बावी सू क्या कौन चोटी हाँ भावी मैं अब जी कैसा है तुम्हारे देवर को तुम्हारी बड़ी फिक्र है रात कह रहे थे अब भावी गाउं में अकेली रह जाएंगी लड़का तो हफता दस दिन रहकर शहर चला जाएगा नौकरी जो है बस भावी और रानी बिठिया रह मेरे किसमती खराब है चोटी इस उमर में साथ चोड़ गए मेरा भावी भावी रो मत देखो तुम्हें मेरी कसम लो मैं तुम्हारी लिए कुछ खाने को लाई हूँ नारी ना मुस्से नहीं खाया जाएगा स्यादा नहीं है भावी सेव की भांके हैं बस अब उठो भी ब्लड प्रेशर की दवाएं खा रही हो याद नहीं डॉक्टर ने कहा था दवाओं से पहले कुछ पेट में जाना ही चाहिए अच्छा ये बता पंगत बैट गई फिक्र काहे को करती हो भावी तुम आराम करो यहाँ अच्छा अब चलू हाँ अरी जरा सुनतो पंडित को कुछ दिया दिलाया या नहीं कहा न भावी तुम चिंता मत करो पूरे दान दक्षिना दी है अरे ये कूठरी से किसके रोने की आवाज आ रही है रानी होगे और कौन बापो की लाड़ी तो बही थी ना मैं देखती हूँ अरी तो यहाँ बैठी है तेरवे का भोज है लोगों ने जीमना भी शुरू कर दिया बेटे रोने धोने से क्या होगा पगली पिता की तो हर संतान लाड़े होती है यह जीवन तो एक यात्र है बेटी जो आया है वो जाएगा ही कोई कतायर में पहले है और कोई बाद में कुछ तो अपनी मां का खयाल कर बेटी चल चल बीटी मुद धोकर बाहर चल आज़ अपने भाबी का हाथ नहीं बटाएगी है चल आ बेटी कर दो चूले से हटके हट उस कपड़े को हट आ चूले के पास से सुन ये थाली जरा बाहर ले जा और देख सब को पूरी देता जाना समझा अज़े मेली ले इ Willy हा आंज बचले जल्दी जल्दी हाथ चला ना ठैक सारी पंगत बै फ्री आदिध किसी को ने मिठाइ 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 ले जा है कि आ आ सुन स्री बपातल है व बहुतति रख थे प्र privacy राखने और सुन साकोरेपतल जो है वो अधर बाहर फेक क्या ना पुर्णा अरे कहा रह गई थी बड़ी देर लगा दी अरे उपर भाबी को देखने गई थी बहुत अपसे चार दफा पूछ चुकिया चाची कहा है चाची कहा है अरे तो तुम ही उसका हाथ बटा देती तुम भी तो आखिर मामी हो क्या करें अकेली जो है हाँ वैसे काम तो बड़ा जी लगा कर कर रही है क्या बात है बात क्या है अरे सारा रुपया गांट में जो आ गया है इकलौती बहु है कोई साजेदार नहीं है लेकिन सास ननत तो है ननत का ब्या भी तो करना है उसके लिए सास अपने सेवर तोड़वाएगी लो और सुनो, कैसा जमाना आगया जी? मामी, जमाने को किसले कोस रही हूँ? कहां मैंने पहचान आने भईया अरे ये अपने दुरगा लाल जी का लड़का है लखन अई लखन है ये? हाँ अरे कित्ता बड़ा हो गया? और क्या, ये वकील जो हो गया है अच्छा हाँ, तो जमाने को क्यों कोस रही थी? अरे बेटा, तुम्हारी भावी का जिकर चल रहा था अब जब पूरी जमीन जायदाद पर उनका अधिकार हो गया है तो जिम्मेदारी भी तो निभानी पड़ेगी की नहीं? पूरी जायदाद पर? वो कैसे? लो, और सुनो अब जब हमारे जेट ची का एक लौता लड़का है नरेश तो पूरी जमीन जायदाद का वही तो मालिक होगा अरे चाची, किस जमाने की बात कर रही हो? जानती हो, अब पिता की संपत्ती पर सब बच्चों को बराबर का हक है चाहे लड़का हो या लड़की अरे भाया, ये काइदे कानून शहर में चलते होंगे हाँ, गाहां में नहीं लेकिन मामी, काइदे कानून सब के लिए एक है आए हाए, तुम भी किस बहस में उलच गई हो, जिसके जादाद वो जाने चलो बेटा, तुम खाने बैठो, ये दलीले कोट कचेरी में देना हाँ अरे मैं कहां दलील दे रहा हूँ? अब रहने भी दो आचा, आएए चलिए पाया लागूं अम्मा अरे, कौन? नरेश पड़े दिनों बाद याद आई माके छे-छे महिनों तक तेरा मूँ देखने को नहीं मिलताई अब क्या करूँ अम्मा दफतर से छुटी नहीं मिलती और बहु कैसी है? ठीक है ठीक है अरे रानी देख कौन आया है? आई माँ अरे भाईया, नमस्ते भाईया नमस्ते नम्माँ भाभी नहीं आई? नहीं वो नहीं आई जा, जरभाईया के लिए गिलास दूद तो बनाला बिटा अच्छा माँ, अभी लाई अच्छा ये पता शेहन में जमीन खरीदी के नहीं? हाँ माँ वो पिछली बार गाउं के जिस जमीन को बेजकर पैसा मिला था उससे जमीन तो खरीद ली है लेकिन मकान बनाने के लिए और पैसा चाहिए और पैसा? वो कहां से आएगा? अमा, मैं सोचता हूँ अगर तुम लोग शहर आ जाओना तो मैं ये मकान बेज़तू उससे शहर में मकान बनवानुगा क्या कहते हूँ बेटा? तुम्हारे पिता जी ने बड़े चाहों से ये मकान बनवाया था इसे बेज़तों के तुम अमा, बताओना क्या करूँ तुम ही बताओना फिर शहर में तुम जिस मकान में रहते हो मां हम दो मा बेटी कहां समाहिं की बेटा? अमा, अब थोड़ी तकलीफ तो होगी लेकिन एक बार मकान बन जाने पर कोई लो भाया, दूद, शहर में मकान बनवा रहे हो? हाँ बेटा, हम से शहर आकर रहने को कह रहा है ये ये तो बड़ी अची बात है, मैं कॉलेज में बढ़ सकूंगी क्यों, तु क्या सदा बैठी रहेगी है, तेरा ब्याहन होगा क्या? अभी से, अभी इसके उम्री क्या है बिटा? ओफो, अम्मा, अभी का मतलब बिलकुल इसी दम तो नहीं ना अब साल डेड़ साल तो लड़का ढूनने में लगी जाएगा नहीं भाया, मैं अभी पढ़ना चाहती हूँ क्यों, तुझे नौक्री करने है क्या? नौक्री करने में कोई दोश है क्या? तुम नहीं कर दे नौक्री ज्यादा नहीं बोलते, रानी जा, जाकर गाए किसानी कर दे तू अच्छा मा वैसे बीटा, आजकल के जमाने में लड़कियों को अपने पेरों पर खड़ा होना अच्छी बात है नमस्ते चाची अरे नरेश भाईया आए हुए नमस्ते भाईया नमस्ते नमस्ते, आओ बैटो लगन, बैटो और सुनाए भाईया, सब कुशल तो है ना? सब तेक है पिछली बार आया था तो चाची केह रहें थी के आप शहर में मकान बनवा रहें वो लखन बनवाना तो चाहता हूँ लेकिन पैसा कहां है यसलिए अम्मा से कह रहा था कि ये मकान बिल जाता ना तो मैं शहर में मकान बन बन... ब्या, अभी उसकी उम्री क्या है चाची, अभी तो उसे पढ़ाओ, लिखाओ लेकिन लखन, कॉलिज की पढ़ाई कोई सस्ती थोड़े होती है, भया इतना हर्च मेरे बूते का नहीं फिर तो भया, आपको अभी मकान बनाने का खयाल छोड़ देना चाहिए, आखिर रानी के भविश्य का सवाल है मैं उसका भाई हूँ लखन, मुझे उसके भविश्य की चिंता तुम से अधिक है एक तरफ तो आप कहते हैं कि उसकी पढ़ाई का खर्च उठाने की आपकी खिशमता नहीं और दूसरी तरफ मकान बेचना चाहते हैं, जिस पर उसका कानूनी हक है उसी का क्या, अभी तो चाची का भी हक है कानूनी, कैसा कानूनी हक भई? भाया, आप तो पड़े लिखे हैं, क्या नहीं जानते कि हिंदू सक्सेशन एक्ट 1956 के तहट पैत्रिक संपत्ती पर बेटे वा बेटियों दोनों का हक बराबर है और जो संपत्ती पिता ने स्वैम अर्जित की है, उसे वे वसियत लिखकर जिसे चाहते सकते हैं किन्तु अगर उन्होंने कोई वसियत नहीं की, तो उस पर मा और बच्चों का बराबर का हक है अच्छा, ऐसा लिखाया कानून में? हाँ, चाची अब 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 लखन, मैं और अम्मा कोई आलग अलगें क्या है? अरे भाईया, ये मैं कहां कह रहा हूँ, लेकिन जिस समपत्ती पर दूसरे का कानूनी अधिकार है, आप उसे बेश तो नहीं सकते ना? जमीन आपने बेश ली, सो बेश ली, लेकिन मकान नहीं बेशने पाएंगे अरे वाँ, अरे वाँ, तुम कौन होते हो जी, हमारे घरेरू मामूल में दखल देने वाले? मैं भी रानी का भाई हूँ, और फिर वकीड हूँ तो फिर तुम हमारे घर में जगडा करवाना चाते हो, मुकद में बाजी करवाना चाते हो हैं? नहीं भाईया, उसकी नौबत नहीं आएगी, आप तो खुछ समझदार हैं अमा, अमा तुम क्यों चुप्पी सादे बैठी हो, कुछ बोलती क्यों नहीं? बेटा, मैं तो पड़ी लिखी नहीं हूँ, लेकिन हाँ, अपनी बेटी को ज़रूर पढ़ाना लिखाना चाहती हूँ, फर तुम्हारे पिताजी की भी यही इच्छा थी, कहते थे, मैं रानी को वकील बनाऊँगा अमा, अगर रानी वकील बन जाएगी, तो उससे ब्याह कौन करेगा? क्यों भाईया, कामकाजी लड़कियों की शादी नहीं होती क्या? और शहर में मैंने जो जमीन खरी दिये, उसका क्या होगा? मकान कैसे बनेगा? बेटा, तुम तो कमाते हूँ, जब पैसा जुड़ जाए तो मकान बनवा लेना, इस मकान को बेशने के हख में मैं नहीं हूँ अच्छा, तो तुम्हें हमारे सुक दुख से ज्यादा रानी की चिंता है, हाँ? नहीं बेटा, ऐसी बात नहीं है, तुम ही बताओ, तुम्हारे पीता जी ने तुम्हारी पड़ाई लिखाई में कोई कसर रखी अब रानी की बारी है, तुम्हें पीची कैसे अड़ सकती हूँ बेटा? फिर बेटा, बाविश्य का कुछ पता नहीं होता, कल को रानी की सामने कोई विपत्ती आ जाए तुम्हें हूँ ना मा, उसकी चिंता जो करती हूँ तुम्हें तुम्हारा भी परिवार है, कल को तुम्हारी भी जिम्मेदारियां बढ़ेंगी, फिर जाकर भी तुम अपनी पेरों पर खड़ा होना जरूरी है, नरेश भाईया, आज भले ही आपको ये बातें बुरी लग रही हूँ, लेकिन जब रानी पढ़ लिखकर काबिल हो जाएगी, तो आप ही को उस पर गर्व भी होगा, क्यों नहीं, आखिर बड़ा भाई है ये, अच्छा, ठीक है, अमा रानी का भविश्य बनाना जरूरी है, मकान फिर बनता रहेगा, ये बात ही नरेश भाईया, पेटा, उसका हक, अभियाद सुन दहे थे ये कारिक्रम, आलेक, दिशा मिष्ट्र, विशे सन्योजन, मंता गुपता, कलाकार, सुरेश शास्त्री, सुनीती कोहली, सोभना जक्दीश, सरोज भारगव, मंता गुपता, अभै भारगव, मनोज भटनागर, और मालती कौशिक, ध्वन्यांकन, सतीश लाडे, निर्मान सहयोग, वंदना निगम, तथा निर्मान यंप्रस्तुती, अजीत होरू अजीत होरू